हेलो दोस्तों सागत है हमारे चैनल नौलेज जैस में इस वीडियो में हम बात करेंगे IRFC का IPO जो लाँच होने जा रहा है उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे इसकी launching date cup है ये last cup तक apply कर सकते है और ये IPO लगाने जैसा है या नहीं और नहीं लगे तो उसके बाद लेने जैसा है या नहीं और ये long term के लिए कैसा है तो इस बारे में पूरी चर्चा करेंगे और इसका ग्रे मार्केट में प्रीमियम कितना है उन सबी बातों के लिए चर्च इस्टेबलीश होई है इंडियन रेल्वे फाइनन्स कॉर्परेशन और इनकी प्रॉफिट की बात करें तो 31,220 तक प्रॉफिट इसका प्रॉफिट इसका प्रॉपिट इस जार 920 मिलियन था रुपीज में और ये IRFC के IPO की जो डिटेल की बारे में बात करते हैं इसकी ओप 25 से 26 रुपे तक एक शेयर का इसका प्राइज होगा और 575 शेयर का लॉट होगा इसका और दूसरी बात ही है इसका रीटेल एलोकेशन है 35% मतलब 35% जो रीटेलर्स को मिलेगा ये शेयर और इसका ग्रे मार्केट के प्रीमियम की बात करें तो इसका ग्रे मार्केट का प्री गुंतिस रुपय आसपास तह इतना ही बता रहा है पर मुझे लगता है ये एक शेयर पचास रुपय आसपास जा सकता है लगबग इसका डबल या ट्रेपल प्राफिट होना तय है मेरे साथ से अब बात करते हैं इसकी लिस्टिंग अब होगी इसका अलोट्मेंट डेट है 25 जनवरी 2021 और हमारे जो वापस अगर नहीं लगता है तो रिफंड की डेट है 27 जनवरी 2021 को और हमारे जो आई पयो की लिस्टिंग डेट है 29 जनवरी होगी और हम कितने लॉट अपलाई कर सकते हैं मतलब 13 लॉट अपलाई कर सकते हैं मतलब 1,440,350 रुपय के शेयर खरीद सक हैं हम होग अब बात करते हैं कि आई-उर अपसी का इपिउ लगाने जैसा है या नहीं हम बिलकुल लगाने जैसा है बहुत अच्छा एपिव है हम 2-3 चार जतने लोट लगा सकते है लगाने चाहिए और यह लॉंग डेंड के लिए बहुत शान्दार इपिउ है बहुत ही यह में लेके रखना चाहिए दोस्तों और भी वीडियो जो शेयर मार्केट IPO, स्टॉक मार्केट रिलेटेट सारे वीडियो हमारे चैनल पर उपलब दें आप देख सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरू करें चैनल को सब्सक्राइब कर दें